दोस्तों, Cyber City Gurugram जिसका नाम सुनते ही आपके माइंड में ह्यूज डेवलपमेंट आती है, क्योंकि गुरुग्राम ने काफी कम समय में ही काफी ज्यादा डेवलपमेंट देखी है। लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि गुरुग्राम में जितनी डेवलपमेंट होनी थी वो हो चुकी, अब आगे कोई खास डेवलपमेंट गुरुग्राम में हमें देखने को नहीं मिलेगी, जो कि एकदम गलत है, क्योंकि गुरुग्राम में आने वाले सालों में काफी बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो सिटी के साइज और डेवलपमेंट को ऑलमोस्ट डबल ट्रिपल कर देंगे। कुछ ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स भी गुरुग्राम में है जो ना सिर्फ देश के बल्कि एशिया के सबसे बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। पहले गुरुग्राम सिटी का छोटा सा एक ब्रीफ दे देते हैं, उसके बाद हम एक एक करके गुरुग्राम के latest and biggest mega projects देखेंगे। दोस्तों, गुरुग्राम हरियाणा राज्य का शहर है जो कि NCR में आता है। गुरुग्राम देश का third largest financial and banking hub है। साथ ही गुरुग्राम नॉर्थ इंडिया में एक मेजर IT hub भी है। न सिर्फ IT बल्कि गुरुग्राम एक बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब भी है। यहाँ मारुति सुजुकी के दो बड़े प्लांट के साथ होंडा, टोयोटा जैसी बड़ी कंपनियों के भी प्लांट्स है। गुरुग्राम में बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी के हेडक्वार्टर है और यहाँ 500 से ज्यादा MNCs एवं नेशनल कंपनी के ऑफिस है। गुरुग्राम घर है देश के सबसे फेमस साइबर हब का, जिसको हम DLF cyber hub के नाम से जानते हैं। देश का सबसे बड़ा मेडिकल टूरिज्म भी गुरुग्राम में है। अपने मेगा प्रोजेक्ट्स की लिस्ट पे नंबर 1 पे आता है Global City Gurugram. दोस्तों, ये ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट हो सकता है आने वाले टाइम में DLF cyber hub को भी ओवरटेक कर दे, क्योंकि इस पूरी तरह प्लान सिटी को 1000 एकड़ में बनाया जाएगा। ये पूरा जो प्रोजेक्ट है वो अकेले ही 15 बिलियन की इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सकता है, मतलब लगभग 1 लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट ग्लोबल सिटी को मिलने के चांस है। ये ग्लोबल सिटी कोई एक पैरामीटर पर डिपेंड नहीं होगी, बल्कि इसमें रेसिडेंशियल, कमर्शियल, बिजनेस सभी हब होंगे। तभी गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने इसको सिटी इन सिटी नाम दिया है। फ्रेंड्स, इस पूरी सिटी को अपकमिंग Dwarka Expressway पर बनाया जाएगा। दोस्तों, सेकंड मेगा प्रोजेक्ट्स भी हमारा Dwarka Expressway है, जो देश का फर्स्ट अर्बन एलिवेटेड एक्सप्रेसवे है। दोस्तों, ये 16 लाइन का सुपर एक्सप्रेसवे है। इसमें 8 लाइन एलिवेटेड होंगी और 8 लाइन सर्विस लाइन होगी। दोस्तों, ये 27 किलोमीटर लॉन्ग एक्सप्रेसवे है और इसकी टोटल कॉस्टिंग है अराउंड 7,287 करोड़ रुपए। तो इस एक्सप्रेसवे से दिल्ली एयरपोर्ट से तो डायरेक्ट कनेक्टिविटी होगी ही, साथ ही इस एक्सप्रेसवे के दोनों तरफ हमें ह्यूज डेवलपमेंट देखने को मिलेगी, जिसको हम New Gurugram के नाम से जानते हैं। दोस्तों, हमारा थर्ड मेगा प्रोजेक्ट्स भी है नया गुड़गांव। दोस्तों, New Gurugram एक वेल प्लान सिटी एरिया होने वाला है हरियाणा स्टेट का, जो हो सकता है एक समय पे MG roads और गोल्फ कोर्स रोड को भी पीछे छोड़ दे। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि इसको Dwarka Expressway पर नए सेक्टर बनाकर डेवलप किया जाएगा, जिसमें sector 102, sector 113, sector 76, 95, 95A and sector 83 शामिल है। वेल दोस्तों, इन सभी सेक्टर्स की एक और एडवांटेज होगी कि ये सभी वेल कनेक्ट होंगे विद 3 हाईवेज, जिसमें NH 48, Kundli Manesar Palwal expressway और Dwarka Expressway शामिल है। साथ ही ये सभी sector railway station, airport, proposed ISBT से पूरी तरह कनेक्ट होंगे। अगर आप अभी भी जाके New Gurugram में देखते हो तो आपको यहाँ प्लानिंग के तहत ही काफी बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क आपको देखने को मिलेंगे। इसमें 30 से ज्यादा शॉपिंग मॉल्स है, 100 से ज्यादा सोसाइटी, हॉस्पिटल, ऑफिस स्पेस सब आपको देखने को मिलेगा। तो फोर्थ मेगा प्रोजेक्ट है दिल्ली अलवर RRTS rapid train. दोस्तों, ये एक semi high speed rail corridor होगा जो कि गुरुग्राम से होकर निकलेगा, जिससे गुरुग्राम की डायरेक्ट हाई स्पीड के थ्रू कनेक्टिविटी होगी अलवर, रेवाड़ी और दिल्ली से। इस पूरे प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है वो है अराउंड 37,000 करोड़। और इस हाई स्पीड रैपिड ट्रेन के गुरुग्राम में काफी स्टेशन होने वाले हैं, जिसमें उद्योग विहार, गुरुग्राम सेक्टर 17, राजीव चौक, खिड़की दौला, मानेसर, पचगांव, बिलासपुर चौक शामिल है।
बाकी इसके अलाइनमेंट को चेंज करने की भी कुछ खबरें निकल कर सामने आई है, जिसमें RRTS को ओल्ड गुरुग्राम से भी कनेक्ट किया जाएगा। इस पूरे प्रोजेक्ट में गुरुग्राम को अच्छा खासा बेनिफिट मिलने वाला है। फिफ्थ प्रोजेक्ट होने वाला है हमारा हेली हब। दोस्तों ये होने वाला है इंडिया फर्स्ट हेली हब। यहाँ होने वाली है हेलीकॉप्टर से रिलेटेड सभी सुविधाएं, जिसमें चार्टर्ड हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर मेंटेनेंस के साथ ही आपको यहाँ हेली टैक्सी की सुविधा भी मिलेगी। दोस्तों इसको भी Dwarka Expressway और NH 48 के इंटरचेंज के पास ही बनाया जाएगा। नेक्स्ट मेगा प्रोजेक्ट है गुरुग्राम रैपिड मेट्रो एक्सपेंशन। दोस्तों एक लंबे समय के बाद अब गुरुग्राम मेट्रो के प्रोजेक्ट को हरी झंडी मिल गई है, जिसमें हुड्डा सिटी सेंटर से लेकर पूरा ओल्ड गुरुग्राम का चक्कर लगाकर वापस मेट्रो साइबर हब में जाएगी। इस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट लगभग 6000 करोड़ आएगी, जिसमें टोटल 27 न्यू मेट्रो स्टेशन बनाए जाएंगे। दोस्तों ये पूरा प्रोजेक्ट अप्रूव हो चुका है और जल्द इसका काम स्टार्ट होने वाला है। इसमें हुडा सिटी सेंटर से sector 45, cyber park, sector 47, Subhash Chowk, sector 48, sector 72A, Hero Honda Chowk, Udyog Vihar phase 6, sector 10, sector 37, Basai village, sector 9, sector 7, sector 4, sector 5, Ashok Vihar, sector 3, Bajgeda, Palam Vihar extension, Palam Vihar, sector 23A, sector 22 Gurugram, Udyog Vihar phase 5, cyber city तक मेट्रो का विस्तार किया जाएगा। साथ ही अलग से लाइन बनाकर बसई गांव से Dwarka Expressway तक मेट्रो का विस्तार भी किया जाएगा। इस मेट्रो लाइन के विस्तार से गुरुग्राम की प्रॉपर्टी बाजार में बड़ा उछाल हमें देखने को मिलेगा और ओवरऑल पूरे गुरुग्राम की इकोनॉमी पर एक पॉजिटिव इंपैक्ट भी इस मेट्रो का आएगा। साथ ही दोस्तों हरियाणा गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया है Gurugram and Faridabad metro line को भी, जो कि एक डबल डेकर मेट्रो लाइन होगी और इसमें ओवरऑल 12 स्टेशन बनाए जाएंगे और ये पूरी लाइन अराउंड 34.12 किलोमीटर लॉन्ग होने वाली है। साथ ही दोनों सिटीज में दिल्ली मेट्रो से इस न्यू मेट्रो लाइन का इंटरचेंज भी होगा, जिससे ओवरऑल NCR में मेट्रो कनेक्टिविटी को बूस्ट मिलेगा। ये फरीदाबाद वाली न्यू मेट्रो लाइन गुरुग्राम के सेक्टर 56 पर इंटरचेंज करेगी और फरीदाबाद में ये बाटा चौक फरीदाबाद पर इंटरचेंज करने वाली है। साथ ही इस लाइन पर बाटा चौक, प्याली चौक, शहीद भगत सिंह मार्ग, पाली चौक, पुलिस चौकी Mangar, Barkhal enclave sector 56, Gwal Pahadi, Rosewood city, Sushant Lok, Sushant Lok phase 3 and Vatika Chowk पर स्टेशन डेवलप किए जाएंगे। गवर्नमेंट इसके आसपास बड़ी मात्रा में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी डेवलप करने वाली है, जिसमें कमर्शियल एंड रेसिडेंशियल स्पेसेस बनाए जाएंगे। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है साउथ गुरुग्राम से, जहां गुरुग्राम में फर्रुखनगर के पास पातली गांव में पूरे एशिया का सबसे बड़ा फ्लिपकार्ट का फुलफिलमेंट सेंटर बनाया जाएगा, जो कि 140 एकड़ में होगा। इससे गुरुग्राम के इस रीजन में काफी जॉब अपॉर्चुनिटीज ओपन होगी। फ्लिपकार्ट का यहाँ पर अपना सबसे बड़ा फुलफिलमेंट सेंटर बनाने का एक बड़ा रीजन ये भी है कि यहाँ से पूरे राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, उत्तर भारत में व्यापार करने में आसानी रहेगी due to better connectivity of this area. दोस्तों नेक्स्ट मेगा प्रोजेक्ट है हमारा गुरुग्राम का प्रपोज्ड ISBT। Yes दोस्तों, गुरुग्राम में आने वाला है इंटर स्टेट बस टर्मिनल, जिसको 15 एकड़ लैंड पर सीही विलेज में Dwarka Expressway के पास बनाया जाएगा, क्योंकि ओल्ड गुरुग्राम के बस स्टैंड की हालत काफी खराब है और लंबे समय से गुरुग्राम को एक फुल फैसिलिटी वाला बस स्टैंड की जरूरत है, जिसको पूरा करने के लिए इस बस स्टैंड को बनाया जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट मेगा प्रोजेक्ट है 2 layer elevated Delhi Gurugram expressway.
जी हाँ फ्रेंड्स, ये मेगा प्रोजेक्ट सबसे खास होने वाला है गुरुग्राम के लिए। आप सभी लोग जानते हो गुरुग्राम के लिए नेशनल हाईवे 48 कितना इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम ट्रैफिक लोड भी इसी हाईवे पर है। और इसी इंपॉर्टेंस को देखते हुए इस एक्सप्रेसवे को जल्द 2 लेयर एलिवेटेड बनाया जाएगा। ये एलिवेटेड हाईवे धौला कुआं से स्टार्ट होकर मानेसर तक जाएगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हो ऑफिस टाइमिंग में इस रोड पर कितना हैवी ट्रैफिक होता है और इसी हैवी ट्रैफिक के लिए इस एक्सप्रेसवे को बनाया जाएगा ताकि डायरेक्टली गुड़गांव से बाहर मूव करने वाले व्हीकल इस एलिवेटेड हाईवे का इस्तेमाल कर सके। इसके अलावा गुरुग्राम में रेवाड़ी तक गुरुग्राम पटौदी रेवाड़ी हाईवे को भी तैयार किया जा रहा है, जिसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट होगी अराउंड 1500 करोड़ रुपए। और इस हाईवे पे जगह जगह पे फ्लाईओवर, अंडरपास और ब्रिज बनाए जाएंगे और इस हाईवे से एक नई लाइफलाइन मिलेगी गुरुग्राम के रियल एस्टेट को। इसके अलावा दोस्तों गुरुग्राम जयपुर सुपर एक्सप्रेसवे के नाम से एक हाई स्पीड सुपर एक्सप्रेसवे का भी काम स्टार्ट गुड़गांव में हो चुका है। दोस्तों ये 195 किलोमीटर का सुपर एक्सप्रेसवे होने वाला है और NHAI इस पे वर्क स्टार्ट भी कर चुकी है। दोस्तों ये एक्सप्रेसवे 8 लाइन का होगा, जिसको बाद में 16 लाइन तक एक्सपेंड किया जा सकता है और इसको नेशनल हाईवे 352 भी नाम दिया जाएगा। अभी जो एग्जिस्टिंग जयपुर हाईवे है उसकी लेंथ है अराउंड 235 किलोमीटर, जो कि इस एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे के बाद 195 किलोमीटर हो जाएगी। बाकी दोस्तों दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे भी गुरुग्राम के सोहना से होकर गुजरने वाला है। नेक्स्ट मेगा प्रोजेक्ट हमें इसी एक्सप्रेसवे पर सोहना से जयपुर तक देखने को मिलेगा, जिसको हम इलेक्ट्रिक हाईवे के नाम से जानते हैं। मतलब एक्सप्रेसवे पे वायर के थ्रू इलेक्ट्रिक पास करके बस या ट्रक चलाए जाएंगे। और फिलहाल में ही हमारे नितिन गडकरी जी विदेश में एक इलेक्ट्रिक बस की राइड भी लेकर आए हैं, जिसके बाद उन्होंने सोहना से जयपुर तक इन्हीं इलेक्ट्रिक ट्रॉली बस को चलाने की घोषणा की है। साथ ही दोस्तों दिल्ली गुरुग्राम एक्सप्रेसवे से Dwarka Expressway तक 6 लाइन का लिंक रोड भी बनाया जा रहा है, जो कि कादीपुर चौक से Dwarka Expressway तक तो ऑलमोस्ट कंप्लीट भी हो चुका है। इसके अलावा दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का बड़ा हिस्सा आपको सोहना के पास देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों नेक्स्ट मेगा प्रोजेक्ट होंगे DLF की तरफ से, जिसमें वो 3500 करोड़ रुपए हाउसिंग प्रोजेक्ट्स में और 1700 करोड़ रुपए के न्यू मॉल बनाने में इन्वेस्ट करेंगे। इन सब के अलावा दोस्तों ओल्ड गुड़गांव में काफी नए अंडरपास और फ्लाईओवर भी बनाए जा रहे हैं। शीतला माता मंदिर को पूरी तरह न्यू बनाया जाएगा और Sheetla Mata medical college and hospital को भी गुरुग्राम में बनाया जाएगा। इन सब के अलावा दोस्तों आपने गुरुग्राम पोर्ट टैक्सी के बारे में तो सुना ही होगा, जिसको गुरुग्राम से मानेसर तक चलाया जाना था, लेकिन कम स्पेस और टू एक्सपेंसिव होने के कारण अब पोर्ट टैक्सी की जगह डबल डेकर ट्रॉली बस चलाने की तैयारी की जा रही है। साथ ही दोस्तों गुरुग्राम में दुनिया की सबसे बड़ी जंगल सफारी भी बनाई जाएगी, जो कि गुड़गांव और नूह में अराउंड 10,000 एकड़ पर बनाई जाएगी। दोस्तों इसको गुरुग्राम के अरावली रेंज में बनाया जाएगा। साथ ही दोस्तों गुरुग्राम में अभी आने वाले समय में प्लास्टिक वेस्ट से सड़क बनाने का काम भी किया जाएगा, जिससे कि पर्यावरण को साफ सुथरा रखा जा सके। नेक्स्ट मेगा प्रोजेक्ट है गुरुग्राम रेलवे को डायरेक्टली गुजरात के बड़े बड़े पोर्ट के साथ कनेक्ट करने का, जिससे गुरुग्राम में जो अभी काफी चीजें मैन्युफैक्चर होती है उसको डायरेक्टली पोर्ट के थ्रू इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किया जा सके। दोस्तों इस पूरे प्रोजेक्ट की कीमत होने वाली है 1225 करोड़ रुपए और इस पूरे प्रोजेक्ट का नाम है south Haryana economic rail corridor, जो कि गुरुग्राम के फर्रुखनगर से स्टार्ट होगा और इसकी लेंथ 129 किलोमीटर होगी। इसको फर्रुखनगर से भिवानी तक बनाया जाएगा और आगे भिवानी में डायरेक्ट गुजरात लाइन से इसको लिंक कर दिया जाएगा। साथ ही गुरुग्राम का Farrukhnagar railway station Haryana orbital rail corridor से भी कनेक्ट होगा, जिसको कि KMP express way के आसपास बनाया जा रहा है।
ओवरऑल गुरुग्राम का फरूखनगर रेलवे स्टेशन एक बड़ा इकोनॉमी हब बनने वाला है साउथ हरियाणा का। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो काफी लंबी हो गई है तो इस वीडियो को यहीं करते हैं फिनिश। अगर आप इस वीडियो का सेकंड पार्ट देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।